नमस्ते प्यारे बच्चो, आज हमारा पाठ शूरु करने से पहले मेरा परच्चे दूँगा, मेरा नाम वेंकर्ट नाराने है, आओ मैं कोणिजला मन्डल के UPS शिन्नोगोपति में काम कर रहा हूँ, ठीके बच्चो, पहले हम पाठ का परच्चे लेंगे, एक्षि प्रश्न हम अगर हमारा स्कूल चलता होता तो मैं अभी प्रश्न पूसता होगा, क्या है कि तुम्हार नाम क्या है, तुम्हार पिता जी का नाम क्या है, तुम किस गौँ में रहते हो, ऐसा प्रश्न पूसते हैं, और आप लोग भी पूसते हैं मुझसे, सार आप कहां से आये हैं, आ आप क्या काम करते हैं और आप क्या खाये साथ ऐसा प्रश्ण बूचते हैं ठीके दिन में हम लाको प्रश्ण बूचते हैं तो प्रश्ण बूचने से समाधार मिलता है समाधार माने किसी समाश्य का परिश्कार मिलता है तो हम कभी बुजुर्गों के मुँझ से सुनते हैं प घर्मराज एक्ष के रूप में आकर फांडवों को कुछ प्रश्ण पूचेगा इसलिए इस पार्ट का नाम एक्ष प्रश्ण आया है तो ठीके एक्ष कोल है प्रश्ण क्या है ये बाकी चारी सीजें हम पार्ट में जाने के बद सुन लेंगे और जान लेंगे अब पहले इस पार्ट के सम्मांधित आप चितर देखिए इधर पेल नमबर कोलिए सब के पास जरूर पुस्टर करेना चाहिए यह आनलाइन क्लास भी हो जरूर आपके पास पुस्टर आवर एक रफ नोर्स बोले तो रणिंग नोर्स भी आपके पास रहना चाहिए ठीके बच्चो तो आप टेक्श्बूक में पेल नम्बर 37 पेज खोलिए दिखाई दे रहें ना एकश्व प्रश्ण में पहले विवेकनांद का चित्र दिया है इदर विवेकनांद का चित्र ये चित्र से अमारे पार्ट से क्या सम्बंदित आपको ये प्रश्ण पर उड़ता है तो पहले मैं आपको मालूम है ये विवेकणन्दा के जो गुरू है रामकिष्ण परमहाम सा विवेकणन्द का एक अच्छी आदत है प्रश्ण पूछना विवेकणन्दा की उक गोपल अक्षन में ने प्रश्ण लड़ू तुनटडू उसकी जो धिमाग में क्या चलता है हम प्रश्ण प वेटे तो कुछ बोलेगा, कोई बोलेगा, समधन बोलेगा, नहीं बोलेगे ना, तो विवेकननदा भी उनके गुरु से अनेक प्रश्ण बूचे हैं, और उनके गुरु के जो समधन मिले हैं, उनके धिमाग में एक जोती हुजवल हुई हैं, उसके वजे से ये सारे समसार मे गुम कर हमारे लिए अनेक उपदेश दिये हैं स्वामी विवेकननदा जी तो ठीके इस पार्ट में ये चित्री के सासाथ तोड़ा सा हमारे लिए कुछ प्रश्न भी दिये हैं इश्वर क्या है जन्म के पहले हम क्या थे मुनुच्य के बाद हमारे क्या होगा इश्वर अगार है तो क्या उसे देख जा सकता है ये प्रश्न सारी प्रश्न हमारे विवेकननदा जी ने उनके गुरुप रामकिष्ण भरमामस से पूचा है तो इसका जो समाधान है अपने मैं अपने रूप से, अपने डंग से दे सकते हैं, और अनसर सो, मीनो रखांगे ज helmet कि आपके। मीरो रखांगे, जबुच्छू, इश्वर क्या है। देव दंडे वरूप एक शिक्ति स्वरूप हे, मां यहीं बोलता हूँ. अगर कोई अलग कुछ बोलता है? अल्ला है, जीसस है, यहिदू कुछ। आपके न पहले हम क्या थे? तो अब मैं मानो जनमे कीशड़ के काम कर रहा हूँ, इसके पहले मैं क्या था? नहीं मालूंँँँदिदू, अगर मैं बोल सकता हूँ कुछ। मैं वह है यह है जो ओ मेरी राय है अधना भी प्रया मुरुच्य के बाद हमारा क्या होगा अगर हाम मुरुच्य मुरुच्य दरसके दा चनि पोड़ा चनि पेदराथ एम होतं हुंदी काली बूड़दा होतं हुंदी ले दान्टे माई खुछ लोग बोलता है यह जन्मु के पशुपक्षी के रूप में नई तो किसी कीर माकोडे के रूप में जन्म लेगा हौ उनकी राय है नेक्स्ट इश्वर अगर हेंटो क्या उससे देखा जा सकता है इश्वर को देखा जा सकता है नाई इश्वर को हम आंको से देखा नाई जा सकता है इश्वर को आम अनुबोव कर सकता है इश्वर ने मन अनुबोवींच आट अमाना फीलिंग तो चूड़ में इश्वर इला उन्ना उन्ना उकत नां तड़ू आला उन्ना इंको आत नां त बचो इधर क्या है कि यह पार देना का उद्देश एक्ष्य प्रश्ण यह पार देना का उद्देश क्या है पहले उद्देश जानना है कहानी विदा के माध्यम से कहानी लिखने का ग्नाम प्रप्त करना यह जो कहानी है कहानी कैसे लिखते हैं कहानी की तरीका अलग रहता है और निवांद का तारीका अलग रहता है और कविता लिखने की तारीका अलग रहता है तो इस पार्ट में हमें कहानी लिखने की तारीका हम जा सकते हैं अगर ये पार्ट पूरे सुने तो तीके आओर मैं ये पार्ट शुरू करने से पहले कुछ कटिन शब्दार दो पार्ट स वीडियो है ना इसको पाज में रखे एक बाग पाड को पढ़ली जिए बाग में ये कटिन शब्द आपदू हम जान लेंगे तो ठीके एक बाड पढ़ली जिए आज ये एक्षिप्रेश्ण पाड के बाग वन तो इस पाड को मैं दो बागों में रेंटू पाज के जबत आज मैं इस पाड को पेज नंबर 49, 39 पेज वर शब्द आन। एक बाड में ये कटिन शब्द आपदू सुन लिए ठीके मैं बोलूँगा खोली ये ना टेक्ष्ण जिसर गें दान्दरो राइट कटिन शब्दादू व्यदा व्यदा माने दर्द बरी रुद्तांत। धर्द ये दिकाई नहीं देता इरक अनबड़द मनकी धर्द बच्चों को एक जेसी वेदा ओती है बड़ों को एक जेसी वेदा ओती है और ज जो बड़े बड़े फूजारी लोग नहीं तो यग्न करने वाले यग्न के गुण्ड में वो क्या है कि ये चोटी चोटी लखनी आरालते हैं उसको आर्मी कहते हैं और संगती संगती बोले तो साती रहना सात नुकर कल सून दो तुच्च नीच तुच्च अन्टे नीच आ अईसे अनेक नए शब्द भी आये हैं मैं जो पार्ट बोलते हैं वक्त बोलूंगा जरत ध्यान से सुनिये पहले मैं पार्ट को बढ़ूंगा पेज नंबर 38 देखो ना पेज नंबर 38 पहले एतो समय के अबाव से कुछ टाइम ताक हुँदिक आपटी निच पेरावेज ज क्लास है ना इसलिए पेरावे सुन ले जी ठीक है पहले मैं पेरा फर्स्ट पेरा पढ़ लूंगा आपकी उंगलियों को लाइन के नीचे रख कर सुनी ठीक है यह गटना महाबारत काल की हैं उस समय पांडव द्रवपती साहित 12 वर्ष के वनवास परते एक दिन अचानाक एक ब्रामन पांडवों के पास आया वह अपनी वेदा सुनाते हुए कहने लगा एक हिरन मेरी आरनी की लकडी लेकर बाग गया अब मेरे पास एकनी की अगनी पैदा करने के लिए दूसरी लकडी नहीं है कृपिया मेरी लकडी वापस दिला दो ठीके मैं यह एक्ष प्रस् मालूम है महाबारत और अनगाने मारक बुठकों चे दी पांच पांडव और द्रवपती एक और रव और बीश्मू अनेक लोग याद आते हैं पहले आम पांच पांडवों के बारे में जान लेंगे यह मालूम है ना इस चित्र में पांच पांडव है दर्मराज यह भीमस पांच के लिए वनवास चले जते हैं पन्नन सउच्ण को समने वनवासन खेलतारू अरो वनवास में अनेक कस हाते हैं यह भी आपको मालूम है मगर ये चोटी सी कहानी है एक्ष्यू प्रष्टन रूप में हमारे इस पांट में दीया गया है पीक है यह पांडव लोग जब पनवास करते थे तब एक ब्रामन ने उनके पास आ जाता है किसके पास पांडवों के पास आकर ब्रामन मालुमेना ये ब्रामन लोग जिबवीदे को एगने करते रहते थे सबकी लोककलियान के लिए एगने करते थे ऐसे ही एक ब्रामन ने हमारे पांडवों के पास आकर उनक की वेदा फ्रस्सूत करते हैं क्या है कि ओ महाशे ओ युदुष्टर महाशे मैं जो यगने के लिए कुछ आर्णी तयार रखी है मगर उन आर्णी को कौन एक हिरन्य लेकर गई है तो मैं आब यगने करने के लिए मेरे पास आर्णी नहीं है यगने करने के लिए मेरे पास आर्णी नहीं है मालू मैंना एग्ण में डालते हैं चोटे चोटे लकिनिया डालते हैं चिन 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 करढ़ लो यस्तर वाइटनी आर्णी आण्टर तो ये ब्राह्मन के पास जो आर्णी है वो हिरन लेकर गई है तो ये आकर पांडू हों से अपनी वेधा को बताते हैं मुझे प्रूपा कर तो पांडों ने उस हिरन को डूडने के लिए वनवास में निकले तो बड़ा वनवास है वह वनवास में बोले तो वन में वह पांडों लोग घूम घूम कर थक जाते हैं गुम गुम कर ठक जाते हैं बाकी ये पेरा देखिए देखो ना पेज नमर 38 38 पांटो ब्राह्मन की वेदा से प्रभावित हुए इसलिए वे हिरन की कोज में निकल पड़े तोड़ी दूर जाने पार उन्हें हिरन दिकाई दिया उसे पकरने के लिए वे आगे बड़े परन्तु हिरन उनकी आँखों से पुना गायव हो गया हिरन की कोज में बटकते हुए वे दख गये और विश्राम के लिए एक रुष्ट के नीचे बैट गये क्या है ये पांड़ों लोगने वो हिरन को दूर्णते दूर्णते थक गये थक गये मलतो बला अलसी पयार तो थक जाकर वो किसी एक पेड़ के नीचे बैट गये है तो जब हम थक जाते हैं हमें मुझे हमें क्या होता है पयास लगता है नहीं संद गया था तो ये ठग गये है एक पेड़ के नीचे बैट गये है पयास के मारे सभी के खंट सूक रहेते युदुष्टर ने नकुल को पानी की तलाश में बेजा नकुल पानी की कोज में निकला और चलते चलते एक सरोवर के पास पहुंचा तो इन पांच बाईयों में से चोटा वाल नकुल को ये युदुष्टर ने क्या पला भाई नकुल तुम जाकर कहीं डून लो इधर कोई तालाब है तालाब पान्ड नीट गुंटा ये तो तालाब है ठीके न तो देख लेजिए इधर कोई तालाब है तो देख लेजिए हम जाके पी लेंगे तो नकुल निकलता है तो नकुल निकलने बाद वहाँ एक सरोवर सरोवर या तालब तो सरोवर देख लेता है बाद में देख लो ना पेड़ने मरता टी एच सरोवर देख का है उसका मन प्रफुलित हो उटा वह सोचने लगा कि क्यो नमाई पहले अपनी प्यास बुजालू वह पानी पीने के लिए उद्यत ही हुआता कि सहसा एक आवाज बूज उटी तो नकुल ठग गया वह सरोवर को देख कर उनका मन प्रफुलित हो गया बलतों आनेद हो गये है डाहम तोन नाड़ गया आनीला जुड़ा गया चला हैपी गान पिच्छेंदी तो पीने के लिए वह अपने हाथ यह सरोवर में डाल कर पीने के लिए शुरू किये मगर उतने में एक आवाज क्या है भै आवाज आवाज बलतों एक बवश्यवानी एक बवश्यवानी के रुप में एक आवाज आये है यह ऐसा ताला में पानी पीने के लिए गया हमारा नकुल अईसा हाथ में पकर लिया और पीने के लिए तयार हुए तो उसमें से एक आवाज आया है एक आवाज क्या है बहुश्यवानी वो दिकाई नहीं दिया है आवाज आया है किसी बहुश्यवानी के रूप में उसको एक दिकाई नहीं दिया है एक बहुश्यवानी के रूप में क्या है कि शब्द निकले हैं उनके मुँसे क्या है देखो सुना ना हे नकुल पानी पीने का दुस्षा हास ना करे सावधान पहले मेरे प्रश्णों के उत्तर दो नकुल चेतावनी के परवाना करके पानी पीने लगा पानी पीते ही वह भूमी पर गिर पड़ा बहुँ देर तक नकुल के ना लवटने पर विदुष्णर को चिंता सतने लगी तो ओ ववश्यवानी क्या बोली ए नकुल पानी पीवो मत अगर पानी पीना है तो मैं कुछ प प्रशनों पूछेंगा उनके समाधान देने के बाद अगर मैं प्रसंद हुए तो तुम पी सकते हो अगर निनन कोनी प्रशन अड़ो तानो पारी के आंसस चेपते हैं आ नीलो ता आगा लंडो नकुल क्या सूचता है ये कौन है मैरे को बोलने वाला मैं बलवान हूँ तो वो पीलेन के लिए तयार हो जाते हैं पीलेन के लिए तयार हो जाते हैं मगर ये वो पानी पीता है वो बेहो शोब कर जैमी पर गिर पड़ता है कौन नकुल तो नकुल जाकर बहुत देर हुए है और नकुल अब तक नहीं आया है पुदर युदिष्टर बाकी पांडो भा बहुत देर तक नकुल के ना लवटने पर युदिश्टर को चिंता सतने लगी उन्होंने उसकी कोज में बारी बारी से सादेव अर्जोन और बीम को बेजा है। नकल पड़े तो नकुल नहीं आया है। बाद में आमारा द्रमराज युदिश्टर क्या है बीम को बेजता है। इस प्रकार बीम, ये अर्जोन, सादेव, ये बाएकि सब लोग बेज़ हो जाते हैं। तो आके दर्मराज ही निकल पड़ते हैं, क्या है मेरे भाईयों न अब तक नहीं आये हैं, वो चिंटित होकर निकल पड़ते हैं, उसको भी सरोवर दिकाई देता है, उसको भी सरोवर दिकाई देता है, मगैर उस सरोवर के पास उनके छारो भायों गिर पड़ते हैं, मानो मर जाते हैं अइसाथ को पढ़ जाते हैं चानी पेनेट लो पड़ी पोतर मां चानी पेनेट लेदो आ टेंशन लो मना धर्मराजो उंटर तुरुशा से व्याकुल युदिश्टर पहले अपनी प्यास शांत करने के लिए सरवर को ओर गए वही युदिश्टर को अपने बाई धरा पर पड़े दिकाए दिये हैं जैसे ही वे आगे बड़े तो उन्हें भी वही आवा सुनाई दी सावदान तुमारे बायों ने मेरी चेतावनी की ओर ध्या नहीं दिया इसलिए उनकी ये दशा हुई येदि तुम पानी पीने चाते हैं तो पहले मेरे प्रश्णों के उत्तर दो फिर अपनी प्यास बुजाना युदुष्टर ने कहा स्रीयमान आप प्रश्ण कीजिए मैं उत्तर देने के लिए तयार हुँ तो ये जो बविश्यमानी है ना वो भी दर्मनाज युदुष्टर से बोलेगी क्या कि तुमारे भायों ने मेरे बात नह सुनी वो वो बेश हो गये है वो मर गये है तुम भी वैसे करें तो तुम भी वैसे होगा इसलिए पहले मेरे प्रश्णों को समाधान दो बाद में पानी पीने के लिए तयार हो तो दर्मराज बड़ी विनमरता के साथ ठीक है महाशय आप प्रश्ण बूचिए मैं समाधान देने के लिए तयार हूं ठीक है अब यहां से समवा शुरू हो जाता है यहां से समवा ठीक है बड़तो दो रहना दो रहे तो अच्छा रहता है अब एक लड़की को मैं बुलाओंगा आओ बच्ची इसके नाम त्रयोधा है और यह एक्ष के रूप में अभिने करेगी मैं दर्मरा दियान से सुनिए यह 48 पेज के 39 पेज में देख लिजिए आकार से भी उन्चा काउन है पिता हवा से भी तेज चलने वाला काउन है एक्ष महाशय मन विदेश जाने वाले का साथी काउन होता है विद्या मारनासन डुद का मित्र काउन होता है महाशया दान क्योंकि वही मुरुच्य के बाद अखेले चलने वाले जीव के साथ साथ चलता है सुक क्या है जो शीव और सच्चरित परस्तित है सबसे थुच क्या है महाशय चिनता है किसके चूर जाने पर मनुष्य सर्वप्री बनता है अहामबाव के चूर जाने पर मनुष्य सर्वप्री बनता है अब यह समवा सुने हैं आप लो तो इसमें कम से कम दस प्रश्न पूचे गए हैं एक्षिने एक्षिन दस प्रश्न पूचे है आओ तो पहले आमा इसको विवरन दूँँगा पहला प्रश्न क्या है कि मनश का साथ कौन देता है धायरी मनश की एपड़ तुरूड़ने धायरे में अब जो मैरा कलम है जेव में जो पैसे है अमारा साथ नहीं रहेगा कौन साथ रहेगा अमारा जो दिल में जो देरी है वो साथ हैगा आओ नेक्स्ट कॉच्छन क्या पूस्ता है एक्ष्नो कौन साथ है जो मनश को बुद्धिमान बनता है कोई भी शास मनश को बुद्धिमान नहीं बनता है क्योंकि महान लोगों की संगती पुस्तेकाल जूसी तेदर टीवी लो जूसी मनाओ आंतो तुन्दरगा मारत हगर हमें हमारा दिल में बदलाओ लाना चाहते तो किसी की संगती अच्छे लोगों की संगती मन्ची वालत मना स्नेयान जेशते तुन्दरगा वाले गुरा मना का अंदू दे हमारी माता तो इतने सारे बच्चों को पैदा करके उनकी तकलिफों को वह अपने खंदों में रखकर पालंग करती है इसलिए पृद्वी से भी भूमी से भी भारी कौन है हमारी माता और क्या पूछता है आकाशे भी उन्चा कौन है हम क्या सूसते हैं आकाशे भी उन्चा कोले तो तारे यह क्या है कि सूर्यू चंद्रमा ऐसा बोलते है नाई ने आकाशय भी उंचर पिता है, पिता की प्रेमा, पिता की ये जो उसकी लालन पालन हमारे उपर क्यो कूछ दिखाता है न हो आकाशय भी भड़ी है तंत्री प्रेमा आकाशन गंटे एत्ते ना है聽 खूपडी हवा से भी ते चलने वाला कौन है मन गालिक अंटे वेगंग अपो ये दी हवाई जहाज नहीं है राकेट नहीं है और कुछ भी नहीं है हमारा मन अब जो दिमाग में आ जाएगा बस मन उड़ता है अब अब प्रभास के बारे में सोचो प्रभास के सामने रहेगा आम लोग आप किसी केशियार चंडवाव नएडू या इन लोगों के दिमाग में तो उनके पास हमाद दिमाग जाएगा तो दिमाग उतनी स्पीड से अंतर स्पीड का फेली पोतल ने विदेश जाने वाला साथी कौन होता है जाने वाले का साथी कौन अते है विद्या अगर हम में कही भी हम गूम सकते हैं कही भी कुछ कर सकते हैं चदू लेक पोते करा नेक्स्ट मरनासन रुद्ध का मित्र कौन होता है जो मरन से आसन तो मरने वाला जो रुद्ध है उसका मित्र कौन होता है हम क्या सोचते हैं बच्चे उनके मित्र है या उनके जो रहते हैं ना आज गभुदों में पडोस वाले उनके मित्रसों से वैसा नहीं है लान क्योंकि बिशी के बाद अकिले चिलने इसके भाद मुछ Strange आपेफ लुक्य हं काम करें तो आछिए काम करें तो मुझे ओ बलेगा और वो अचार में साहरत मुझे मुझे तो हम मनने के बाद भी अमारा साथ देने वाला डान है सुक क्या है जो शील और सचरित पस्तित है सुक कुछ शुक महीं ने इंट दी पीव जोड़ा मा फोन जोड़ा मा पेट बर काना नहीं है जो शील और सचरित पस्तित है शील और सचरित मना गूट क्यारेक्टर है मनने के सुकान ने इस्तुंदी मना मन्ची ओरत एकरबेना कोंच विभली वाट अच्च वरिक मना सुकान ने इस्तुंदी पस ना सुकम ना संतोश माय मेनेट तो चिंता को छोड़ो सुक से जीओ चिंता वो लेख पोते मनसलों एकवन्टी चिंता बादल लेख पोते एकवन्ट आलोच लेख पोते उन्ना तरो पच्चे देसको दिनना त्रूप्तिग बद कोच किसके चूट जाने पर मनसलों सर्वप्री बनता है अहमबाव के चूट जाने पर सर्वप्री बोले तो सब लोग हमें पसंद करना है त्या कैसे पसंद करेगा अच्चे कपड़े पहने तो पसंद करेगा नहीं तो पैसे दियो तो पसंद करेगा नहीं ना अगर पार्टी तो ठीक है बच्चो समझ में आगे ना मैं ये बागी जो पार्ट है दूसरे भाग में बोलूंगा अब इस पार्ट में कुछ व्या करना शब्द भी आये हैं पैचाना है विलम शब्द दिन का विलम शब्द है राग अब दिन है बाद में क्या होगा राग एक अनेक तो येक डंडा है और अनेक एक कलम है और दो तीन रहे तो अनेक कलम और पास दूर तो पास ये पुस्तक में मुझे पास है तो वो पेर मुझे तूर है ऐसा विलम शब्द आपके नोस में लिख लीजिए अगर कुछ संदे हाए तो आपके हिंदी वाज़ापापों से पूछ लीज मैं अब बोलूँगा संबाद पढ़कर दो बार लिखकर आओ आओ आपजे संबाद हैना संबाद दियेना मैं संबाद के पढ़कर दो बार लिखकर आओ अच्छी तरब थीका मैंचो हम बाग दो में मिलेंगे धन्यवार